कॉंग्रिस ने नई कारेकारिनी के पदाधिकारियों को किया सक्रिय उधर RLP ने भी ताल ठोकी उपाध्यक्षों को संभाग प्रभारी, महसचीव को जिलों की जिम्मेदारी, प्रदेश पदाधिकारियों को दिया जिलों का प्रभार राजस्थान कॉंग्रिस में गठित की गई टीम को नई जिम्मेदारी दे दी गई है प्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष गोविन सिंग डोटासरा ने शनिवार को पदा अधिकारियों की जिम्मेदारी की सूची जारी कर दी है इसमें उपाध्यक्षों को संभाग प्रभारी बनाया गया है वही महासचीव्य सचीव को जिलों की जिम्मेदारी दी गई है वही रविवार को इस नगठित टीम की PCC में पहली बैठक होगी जिसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोर वे राजस्थान कॉंग्रिस प्रभारी अजे माकन मौझूद रहेंगे हालांकि राजस्थान कॉंग्रिस के तमाम बड़े नेता जब जैबुर में होंगे लेकिन पूर्ट डिप्टी CM सचिन पाइलिट इस दौरान अपने चनावी क्षित्र टोंक दौरे पर रहेंगे मेगावल को जैपर संभार का प्रभार उपाध्यक्ष गोविंद राम मेगावल को जैपर संभाग का प्रभारी नियुक्त किया गया इस संभाग में आने वाले जिलों में महा सचीव विधायव रीटा चौधरी को जैपर सचिव जस्वंत गुजर को अलवर सचिव महेंद्र गुजर को दौसा सचिव विचाल जंगीड को सीकर और सचिव पूल सिंग ओला को जुन-जुन का प्रभारी बनाया गया है हरी मोहन को अजमेर संभाग का जिम्मा उपाध्यक्ष हरी मोहन शर्मा को अजमेर संभाग का प्रभारी बनाया गया है इस संभाग में आने वाले जिलों में महासचीव हाकिम अली को अजमेर, सचीव महेंद्र खेडी को टोंक, गजेंद्र सांखला को नागौर, मुकेश वर्मा को भील वाड़ा का प्रभारी बनाया गया है मालविय को उधेपुर संभाग का प्रभार विधायक महेंद्र सिंग मालविय को उधेपुर संभाग का प्रभारी बनाया गया है जितेंद्र सिंग संभालेंगे भरतपुर संभाग, वरिष्ट विधायक एवं उपादर्च डॉक्टर जितेंद्र सिंग को भरतपुर संभाग का प्रभारी लगाया गया है। इस संभाग में महासचीव वेद्र प्रकाश, सोलंकी को भरतपुर, सचीव ललत यादफ को जोलपुर करॉली, देशराज मीर्ना को सवाई माधुपुर का प्रभारी बनाया गया है। उपाध्यक्ष राजेंद्र चौधरी को कोटा संभाद की जिम्मेदारी दी गई है। जिम्मेदारी दी गई है। जिम्मेदारी प्रभारी रॉड़ है।